हलो नमस्ति दोस्तों मैं उस रोज मेरी किचिन में आपका भूत भूत स्वागत है दोस्तों आज आपको हम बताएंगे कि अपनी स्किन को किस तरीके से नेचुल तरीके से आप गोरा बना सकते हैं क्योंकि दोस्तों महिंगी महिंगी क्रीम लगा गर लगा करके बहुत ज़्य काली पड़ जाती है तो उसको आप natural तरीके से बिना cream के बिना खर्चे के किस तरीके से साप कर सकते हैं glow कैसे ला सकते हैं वो हम बताएंगी वो भी बिना पैसे के और बहुत ही आसान तरीके से तो दोस्तो यहां पे मैंने लिया उसके लिए एक टामाटर क्योंकि दोस्तों टमाटर हमारे सरीर के लिए वैसे भी बहुचादा फाइदा करता है क्योंकि खाने में भी बहुचादा फाइदा करता है खाने में भी ये खुन की कमी को दूर करता है और हमारे चेहरे पे इसकिन पे गलो रहता है इसको खाने पे खुन साप रहता है और भी बहुत ज़दा फाइदा करता है क्योंकि प्रोटिन से भरपूर होता है टमाटर तो यहां पे मैंने इसको दो भागों में डिवाइट कर लिया है तो खाने के पहले भी यह फाइदा करेगा खाने के बाद में फाइदा करेगा क्योंकि इसकिन पे लगाने में भी बहुत ज़दा फायदा करता है इसकिन के उपर और खाने से तो बहुत ज़दा इसके फायदे बेनिफिट मिलते हैं आपको तो टमाटर को मैंने इस तरी किसी दो बागों में डिवाइट कर लिया है और दोस्तो ये तो सभी के घरों में मिलता है क्योंकि टमाटर का हम सभी ही सेवन करते हैं तो टमाटर कितना ज़दा चमतकार है हमारे इसकिन के लिए ये सियाहद आपको नहीं पता होगा क्योंकि इससे चाईयां भी खतम होती है क्योंकि दोस्तों चेरे पे बहुत ज़्यादा लोगों की बहुत ज़्यादा लेडी चाईयों से बहुत ज़्यादा परेशान होती है तो इससे चाईयां भी और जो दाग दब्बे होते हैं की उपर वो इस से बहुती चल्दी बहुती छत ही फ्टा पढ़ से निकल जाते हैं demamidamρί. चीनी की दूर है और हमारे चेरे की गंधिगी दूर हो ती है और इस से जो हमारी ढ़ल है इसमेय मेल आ चीनी.. यहां पर मैने फिर इकटारी ले लिए. तिहां पे देख सकते हैं जो मेनी टमाटर लिया था टमाटर का हमें क्या निकालना है इसकी जो उपर का भाग होता है वो हमें नहीं लेना रहता है टमाटर का जो अंदर का रहता है जो अंदर का जो रस रहता है अंदर का गूदा होता है टमाटर का वही अमें इस्तिमाल करना क्योंकि सब्से मेन फायदा वही चीज करता है टमाटर का और जब भी आप टमाटर ले तो डेशी वाला टमाटर Лिट लिजी क्योंकि दोस्तों देशी लूज हो चुकी है तो इससे आपकी स्किन टाइट होती है और बहुत अदर फाइदा भी मिलता है इससे और जो आपकी जमी हुई मेल हना आटे से वो निकल जाती है तो दोनु चीजे मैंने डाल दिया है यहाँ पर मैंने लिये थोड़ी सी हल्दी तो दोस्तों हल्दी और आटे से होता यह है कि जो हमारी स्किन पर गलो आता है skin साप रेती है वो तो सभी को पता है बटा आपकी skin पे अगर बाल है चेरे के ओपर छोटे छोटे बारिक बारिक तो जो इन से बाल भी निकल जाते हैं यहाँ पर मैंने एलोवेला जेल लिया है एलोवेला जेल हमारी skin में मसाज करने के लिए यह मसाज करने तो हमारी इसकिन को इतना गोरा कर देगा इतना अच्छा रहेगा बहुत ज़्यादा अच्चा रहता है तो ये सब चीज मिला करके आप अपने इसकिन पे लगाएंगे न तो आपकी सकिन चमक ना स्टार्ट हो जाएगी तो आपको महेंगे महेंगे क्रीम पाउडर या फैसियल को ही भी चीज करवाने की जुरुत नहीं पड़ेगी तो यहाँ पर देख सकते हैं सब चीजों को हम अच्छी तरीके से मिलाएंगे और दोस्तों यह आपकी जो मेने चीजे यूज में ली हैं जो रेमेडिस में चीज मेने यूज में ली हैं वो सभी आपके घर पे एवलेप होती हैं घर में मिल जाती हैं ऐसा नहीं है कि कोई भी चीज आपको बाहर से लानी पड़े या बाहर से नहीं मिल पाएंगी क्योंकि जब remedies बनाने का मतलब क्या रहता है जब घर की चीज़े इस्तमाल होती है तो वो ज़्यादा फाइदा करती है बाहर की चीज़े तो सब इलाके लगा लेते हैं अगर दोस्तो आपको जैसे लग रहा है कि एलो वीरा जेल आपके पास नहीं है तो आपके पास में एलो वीरा का पोदा होगा क्योंकि दोस्तो पोदे में जो एलो वीरा होता है वो आप लेंगे तो वो और भी ज़्यादा फाइदा करेगा क्योंकि वो ताजा रहेगा नेचुरल रहेगा यहाँ पे सबी चीज़े देख सकते हैं तो अच्छी तरीके से मैंने मिला लिया है तो इस सबी चीज, जो हमारा फैसपे का ये बनके तयार हो चुगा है. तो दोस्तों इस फैसपे को आपको हपते में 2 बार लगाना है. हातों पे पेरों पे स्कीन के उपर और स्कीन के उपर कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा तो पहले तो जो मैंने चीनी डाली थी टामाटर में वह वाला पेस्ट लगाएंगे इस तरीके से तो दोस्तों इसका रिजल्ट आपको एक से एक बार में ही देखने को मिल जाता है ये नहीं है कि आपको एक दो बार लगाएं उसके बाद में इसका रिजल्ट है ऐसा नहीं है आपको इसका रिजल्ट एक बार लगाएंगे तभी आपको फरक नजर आ जाएगा कि आपकी जो बर्सों से जमी हुई मेल है इसकीन की वो कैसे निकल जाती है आराम से तो यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके से हम इसको निकालेंगे इस तरीके से तो इस तरीके से यहाँ पर देख सकते हैं अच्छी तरीके से में मसाज करनी है हाथों के उपर अच्छे से मसाज कर लिया है यहां पर मैंने हाथों को धो भी लिया है तो यहां पर देख सकते हैं जो गंद की होती है हाथ पेरों की जो मेल होता है हाथ पेरों का वो निकल जाता है इससे तो यहां पर जो मेरा ये पेश्ट है वो आप बाद में लगाएंगे क्योंकि पहले में वो वाला जो चीनी वाला पेश्ट था वो वाला पेश्ट लगाई हूँ इससे जो आपकी स्किन है और भी ज़्यादध सौप्ट हो जाएगी और जो आपका गोरापन है और भी अच्छा निकल के आएगा तो दोस्तो ये जरूर अपनाएं अपने घर में ही बना करकि ये रेमेडिस और दोस्तो व्यूडियो अच्छी लगे तो लाइक करें कमेंट्स करकि जरूर बताएं तो दोस्तो आज के लिए इतना ही थैंक्यू